गणेशपेठ एसटी बस स्टैंड के सामने स्थित एक भोजनालय में दो युवकों ने जमकर हंगामा किया। देर रात भोजनालय में बैठाकर खाना खिलाने को कहा। इनकार करने पर दोनों ने भोजनालय के मालिक पर चाकू से हमला कर जान से मारने का प्रयास किया। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए आरोपियों में महल निवासी ईश्वर उर्फ योगी दिलीपराव ढेंगरे और सागर लीलाधर धनजोड़े का समावेश है। जख्मी पार्वती नगर निवासी अनुज राम नरेश पांडे बताया गया। पुलिस ने अनुज के बड़े भाई दुर्गा प्रसाद पांडे की शिकायत पर मामला दर्ज किया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार दुर्गा प्रसाद और अनुज एसटी स्टैंड के सामने अंबिका भोजनालय चलाते हैं। मंगलवार की रात साढ़े ग्यारह बजे के दौरान दोनों आरोपी उनके भोजनालय पर आए और खाना खिलाने को कहा। दुर्गा प्रसाद ने उन्हें बताया कि भोजनालय बंद हो गया है, उन्हें डाइनिंग की सुविधा नहीं मिल सकती, लेकिन पार्सल दिया जा सकता है। इसके बावजूद दोनों होटल में बैठकर भोजन करने के लिए अड़े रहे। इनकार करने पर गाली गलौज करने लगे। अनुज ने उन्हें गाली गलौज करने से मना किया। इसी दौरान दोनों आरोपियों ने अनुज पर धारदार हथियार से हमला कर दिया। कान और कलाई पर हथियार से वार कर बुरी तरह जख्मी कर दिया। दुर्ग प्रसाद ने बीच बचाव किया तो उनके साथ भी मारपीट की। घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। खबर मिलते ही गणेशपेठ पुलिस मौके पर पहुंची। अनुज को उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया। तुरंत पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।